आज के मेन्यू में है पालक पत्ता की चाट, बहुत ही क्रिस्पी, टेस्टी पर हेल्दी। पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा, टिप्स एंड ट्रिक्स मैंने शेयर की हैं कैसे ये पालक पत्ता की चाट क्रिस्पी बनाई जाती है। इसका जो बैटर है और इसको जो फ्राई किया जाता है एक टेक्निक से किया जाता है ताकि ये भजिया ना लगे, पकौड़े ना लगे। तो बस उसी टेक्निक्स के साथ आज मैं लाई हूँ पालक पत्ता की चाट। तो बिना किसी देरी के आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें रेडी करना है दही। दही के लिए मैंने यहाँ पे लिए एक बाउल मैश दही। घर पे आसानी से दही जमाने का लिंक भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी। ऑलमोस्ट एक टीस्पून मैंने यहाँ पे बूरा ऐड किया है। बूरा ऐड करने से ना वो चाट का जो टेस्ट है वो दोगुना हो जाता है, दही फीका फीका नहीं लगता। साथ ही मैंने ऐड किया एक चौथाई टीस्पून से भी आधा काला नमक। सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारा दही रेडी है चाट के लिए। बाकी इस चाट के लिए हमें चाहिए धनिए की चटनी और Imli ki chutney, जिसका लिंक भी मैं इसमें शेयर कर दूंगी। अब बनाते हैं बैटर। उसके लिए लेना है पौना कप बेसन और सेम कप की मेजरमेंट से लेना है एक चौथाई कप कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर डालने से ना बहुत ही बढ़िया क्रिस्पीनेस आती है पालक पत्ता चाट में। अब डालने हैं एक चौथाई टीस्पून अजवाइन, एक पिंच बेकिंग सोडा और नमक स्वाद अनुसार। सारे इंग्रेडिएंट्स को एक बार ड्राई विस्कर से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स करते जाना है ताकि गुठलियाँ ना बने, लम्प्स ना बने। इसके लिए एक बहुत ही बढ़िया टिप, स्टार्टिंग में पानी कम ऐड कीजिए। एक बार ये अच्छे से मिक्स हो जाए उसके बाद फिर पानी ऐड करके इसका सेमी थिन बैटर बनाना हमें। सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट टिप, ये जो घोल है, ये जो बैटर है, ये थोड़ा सा पतला होता है ताकि जो पालक के ऊपर है एक पतली सी बेसन की लेयर आए, ना कि मोटी सी, नहीं तो वो भजिया लगेगी ना। कुछ इस तरीके की कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। एक बार जो आपका बैटर रेडी हो जाए उसे साइड में रख दीजिए। अब मैं लूँगी ये पालक के पत्ते। ये recipe जितनी टेस्टी है उतनी हेल्दी भी है। पालक इसके अंदर हेल्थ एडिशन है। पालक के पत्तों को अच्छे से साफ करके इसे अच्छे से धो लेना है। इन पत्तों का जो साइज़ होना चाहिए मीडियम साइज़ का होना चाहिए, जैसे इस वीडियो में दिखा रही हूँ, ना ज़्यादा बड़ा ना ज़्यादा छोटा। और जो इसकी स्टेम है ना, स्टॉक है, वो पीछे से कट कर देनी है, तो सिर्फ हमें इतना ही पोर्शन हमें रखना है। उसके बाद ना इसे टिश्यू की मदद से पैट ड्राई कर लेंगे। इसके ऊपर पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। एक एक पत्ते को हमें पैट ड्राई करना है। अब आती है इसे फ्राई करने की बारी। एक एक पालक के पत्ते को लेना है और जो हमने बैटर बनाया है उसके अंदर इसे डुबोना है ताकि जो बैटर है अच्छे से कोट हो जाए पालक के पत्ते पर। फिर इसे फ्राई करना है मॉडरेटली हॉट ऑयल में। मैंने यहाँ पे ऑलरेडी ऑयल जो है गरम करके रखा हुआ है 170 डिग्री सेल्सियस पे। ऐसे ही बाकी सारे पालक के पत्तों को भी डिप करके फ्राई करना है। आपको इसे मीडियम हाई फ्लेम पर फ्राई करना है जब तक कि ये लाइट गोल्डन ब्राउन कलर के नहीं हो जाते, क्रिस्प नहीं हो जाते। आप देख सकते हैं मैंने ऐसे ही सारे पालक के पत्तों को पलट पलट के फ्राई कर लिया है अच्छे से।
जैसे ये फ्राई हो जाए तो इसे हम निकाल लेंगे छन्नी की मदद से और एक्सेस ऑयल ड्रिप ऑफ होने देंगे। सारे कंपोनेंट्स रेडी हैं, अब कर लेते हैं प्लेटिंग। सबसे पहले हम प्लेट करेंगे पालक के पत्तों को, ऊपर से ऐड करेंगे मिष्टी दोई। ये crispy palak ke patte ki chaat बहुत ही यमी है, प्लीज़ ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसके ऊपर से ऐड करेंगे हरी चटनी, फिर डालेंगे Imli ki chutney. फ्लेवर से भरपूर है ये। ऊपर से हम डालेंगे बारीक सेव। शादी ब्याह में तो आपने खा ही रखी होगी ये चाट, बहुत ही स्पेशल चाट है। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना घर पर। एक बार जो आपने ये बना ली ना तो बार-बार बनाएंगे, मेरी गारंटी है। मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा कैसी लगी आपको ये रेसिपी। मैं ध्यान रखूंगी आपके चटपटे टेस्ट का, साथ के साथ हेल्थ का भी। तो इसी वादे के साथ कि नेक्स्ट रेसिपी और भी ज़बरदस्त होगी, मैं लेती हूँ अलविदा। तो recipes तो मैं ले आऊँगी, पर आपको मिलती रहे इसके लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही लाइक शेयर भी कर दें।